नमस्कार, Janta samachar में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ कंचन। आइए चलते हैं खबर की ओर।
जबलपुर के पनागर थानांतर्गत पड़ाव में खड़ी डायल 100 में अचानक आग लग गई। घटना के वक्त पायलट और सिपाही अंदर ही बैठे थे, जो कि तत्काल नीचे उतरे और आग को बुझाने लगे। हालांकि थोड़ी ही देर में आग पर काबू पा लिया गया, लेकिन तब तक गाड़ी की पूरी वायरिंग जल चुकी थी। डायल 100 के पायलट अजय डेहरिया ने बताया कि रात करीब 12 बजे गश्त के बाद गाड़ी को पड़ाव में खड़ा किया और आसपास नजर रखने लगे। थोड़ी ही देर में तेज चिंगारी निकली और आवाज आने लगी। आग अंदर फैल पाती इससे पहले ही सभी ने नीचे उतरकर पानी डाला और अग्निशामक यंत्रों की मदद से आग बुझा दी। बताया जा रहा है कि यदि यही हादसा चलती गाड़ी में होता तो लेने के देने पड़ जाते, कईयों की मौत हो सकती थी। वहीं अपनी ही सरकार को घेरने को लेकर सुर्खियों में रहने वाले पूर्व मंत्री और पाटन विधायक अजय विश्नोई ने एक बार फिर अपनी ही सरकार के मंत्री को घेरा है। जबलपुर में आज से वर्ल्ड रामायण कॉन्फ्रेंस का आयोजन शुरू हो गया है। यह कार्यक्रम संस्कृति मंत्रालय के सहयोग से हो रहा है, जिसमें कि संस्कृति मंत्री उषा ठाकुर को उद्घाटन में शामिल होना था, पर वह नहीं शामिल हुई। ऐसे में पूर्व मंत्री ने तंज कसा है। पूर्व मंत्री और पाटन विधायक अजय विश्नोई ने ट्वीट कर लिखा है कि जबलपुर में वर्ल्ड रामायण कॉन्फ्रेंस का आयोजन है। एमपी का संस्कृति मंत्रालय इसका सहयोगी है। संस्कृति मंत्री उषा ठाकुर जी को उद्घाटन में आना था, पर वे नहीं पहुंची। पूर्व मंत्री ने ट्वीट कर लिखा कि ठीक भी है, जब सभी संस्कृति इंदौर व मालवा में उपलब्ध है तो गोंडवाना व महाकौशल की संस्कृति की परवाह क्यों की जाए। वर्ल्ड रामायण आयोजन से पहले ही दिन पूर्व मंत्री अजय विश्नोई ने ट्वीट से हड़कंप मचा दिया।
ये थी आज की खबर। और खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की बटन को दबाना ना भूलें।
आप देख रहे हैं जनता के लिए जनता की आवाज़, Janta samachar. अन्य खबरों के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।